हाय दोस्तों, स्वागत है आप सबका द स्ट्रगलर यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे फिल्म Rocky Aur Rani Ki Prem Kahani, जो कि एक romantic comedy family drama film है और इसके डायरेक्टर हैं करण जौहर साहब। करण जौहर साहब इससे पहले बहुत सारी मूवीज को डायरेक्ट कर चुके हैं, जैसे कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम, इस तरीके की उनकी ब्लॉकबस्टर मूवीज ऑलरेडी है। और इसके जो राइटर हैं वो हैं इशिता मोइत्रा, ये बरेली से बिलोंग करती हैं और ये जो Rocky Aur Rani Ki Prem Kahani फिल्म है ये बरेली से ही थोड़ी बहुत इंस्पायर है, ऐसा ट्रेलर में देखने को लग रहा है। जो गाना आ रहा है उसमें सुनने को ऐसा मिल रहा है और ये भी बरेली से हैं, तो कुछ ना कुछ तो कनेक्शन हो सकता है। लेकिन जो सीन दिखाया जा रहा है वो बिल्कुल बरेली वाले नहीं है भाई। बरेली को इतना पॉश दिखा दिया गया, इतना एकदम मतलब महल क्या क्या दिखाया जा रहा है, क्योंकि करण जौहर की फिल्म का जो सेट होता है ना वो बहुत ही आलिशान होता है। लेकिन पूरी फिल्म देखने के बाद पता चलेगा कि स्टोरी क्या है। वो जब फिल्म आ जाएगी तब आप लोग जाके जरूर देखिएगा। बात करते हैं इशिता मोइत्रा के बारे में, क्योंकि इन्होंने इस फिल्म को लिखा है और इन्होंने इससे पहले और कौन-कौन सी मूवीज को लिखा हुआ है। मतलब इससे पहले इन्होंने स्क्रीन प्ले किया हुआ है कमबख्त इश्क, एक मूवी आई थी अक्षय कुमार और करीना कपूर की, तो उसमें उन्होंने स्क्रीन प्ले लिखा है। साथ ही साथ हाफ गर्लफ्रेंड एक फिल्म आई थी, उसमें भी इन्होंने अपना स्क्रीन प्ले दिया हुआ है। तो मतलब फिल्म बहुत अच्छी अच्छी लिखी है। बात करते हैं शशांक खेतान के बारे में। इन्होंने इससे पहले हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया और बद्रीनाथ की जो दुल्हनिया फिल्म आई थी ना, उसको भी लिखा हुआ है, राइटिंग उन्होंने ही की है। साथ साथ अगर आप बात कर लें सुमित रॉय के, सुमित रॉय ने इससे पहले एक फिल्म आई थी गहराइयां, उसमें भी एज अ राइटर काम किए हैं। और अभी एक फिल्म आने वाली है तख्त, उसमें भी एज अ राइटर काम कर रहे हैं। ये तो बात हो गई इस फिल्म से रिलेटेड डायरेक्टर और राइटर के बारे में, लेकिन हम बात करेंगे इसमें castingdirector के बारे में कि अगर आपको एक्टर बनना है तो आपको अपनी प्रोफाइल शेयर करनी पड़ेगी castingdirector को, और कैसे शेयर करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। बहुत ही सिंपल सा तरीका होता है। अगर आप द स्ट्रगलर ऐप अभी तक डाउनलोड नहीं किए तो जरूर जाके डाउनलोड कर लेना, क्योंकि वहां मैंने क्रैक द ऑडिशन कोर्स में यही चीज बताई है कि किस तरीके से आपको अपनी प्रोफाइल शेयर करनी है castingdirector को। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
जानिए बॉलीवुड और फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड हर एक बात, रोल, कैमरा, एक्शन।
इस वीडियो को शुरू करते हैं इस फिल्म के ट्रेलर से। जैसे ही ट्रेलर स्टार्ट होता है वैसे ही Alia Bhatt और Ranveer Singh की गाड़ी ऐसे लड़ती है ढुम से, और उसके बाद दोनों झगड़ा करते हैं। आप लोग पीछे देख रहे होगे दोनों चिल्ला रहे हैं कि तू मेरी बात नहीं सुनता, तू नहीं मेरी बात सुनती है, और दूसरे एक दूसरे पे खूब चिल्ला रहे हैं। और उसके बाद ये अब स्टोरी कहां से शुरू हुई है, लव स्टोरी इनकी है बेसिकली, अब वो कहां से शुरू हुई है वो किसी को कुछ नहीं पता। आइए आगे देखते हैं। फिर ये लोग दोनों मिलते हैं, उसके बाद आप लोग देख रहे हो रणबीर कपूर कह रहे हैं मेरे को चेकआउट कर सकते, सॉरी Ranveer Singh कह रहे हैं कि आप मेरे को चेकआउट कर सकते हो, बहुत मेहनत से ये बॉडी बनाया। फिर थोड़े बहुत गाने आ रहे हैं और उसके बाद क्या चल रहा है, उसके बाद मजेदार आता है जब ये पूरी ट्रेलर के बीच में आप पहुंचोगे ना, तब आपको स्टोरी समझ में आएगी कि अरे ये क्या स्टोरी है। बेसिकली स्टोरी थोड़ी ऐसी है कि जो Alia Bhatt हैं ये एक बहुत ही अमीर खानदान से बिलोंग करती हैं और जो Ranveer Singh हैं वो थोड़े मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं। और इनका क्या मानना है कि अगर हम लोग शादी तब करेंगे जब हम एक दूसरे की फैमिली को समझ लें, और फैमिली को समझने के लिए तीन महीना तुम मेरे यहाँ रहो और तीन महीना मैं तुम्हारे यहाँ रहती हूँ, मतलब एक्सचेंज कर लेते हैं एक दूसरे को। तो उसके बाद वहां पे बहुत सारी मजाक मस्तियां और ये सारी चीजें चलती है। अगर आप इस फिल्म के ट्रेलर को देख रहे हो तो इसमें Ranveer Singh का ह्यूमर बहुत ही मजेदार दिखाया गया है, जब वो छोटी छोटी बातें करते हैं, चाहे वो बिग बॉस में आई समिता शेट्टी से रिलेटेड हो कि वो भी मतलब बिग बॉस में है, ऐसे ऐसे बहुत सारे इन्होंने फनी फनी जोक्स मारे हैं। लेकिन देखो देखने में तो बहुत अच्छी लग रहा है, ट्रेलर देखने में बहुत अच्छा दिख रहा है, काटा बहुत अच्छा गया है ट्रेलर को, जो जो चीज दिखानी चाहिए वही वही चीज दिखाई गई है। लेकिन अब ये फिल्म कितनी बड़ी हिट होगी ये तो फिल्म रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा। चलिए अब मूव करते हैं हम लोग थोड़ा आगे और आगे बात करते हैं कि इस फिल्म के जो एक्टर हैं उन्होंने इस फिल्म के लिए कितना चार्ज किया है। सबसे पहले Ranveer Singh के बारे में बात करते हैं। Ranveer Singh इस फिल्म के लिए चार्ज किए हैं 25 करोड़ रुपए और वहीं पे इस फिल्म के लिए Alia Bhatt ने चार्ज किया है 10 करोड़। और समझ सकते हो 25 10 मतलब 35 करोड़ तो ऐसे ही हो गया। और उसके बाद इसमें कैमियो करते नजर आएंगी जाह्नवी कपूर और वरुण धवन और साथ ही साथ अनन्या पांडे भी इस फिल्म में एज अ कैमियो करते हुए नजर आएंगी। मतलब और इन लोग ने कोई पैसे चार्ज भी नहीं किए क्योंकि मतलब करण जौहर ने इनको लॉन्च किया है, करण जौहर की ये फिल्म है, करण जौहर बोले कि आ जाओ 10 मिनट का काम है कर लो और इसके लिए क्या ही पैसा लोगे। तो वैसे भी ये लोग मोहब्बत में कर देते हैं काम, अगर आपको किसी फिल्म के लिए कैमो में बुलाया जाता है तो लोग मोहब्बत में कर देते हैं, चलो ठीक है हम कर दे रहे हैं। बट बात करते हैं जो और एक्टर हैं, चाहे वो धर्म पाजी हो या फिर जया बच्चन हो, इन सब लोगों ने एक एक करोड़ रुपए चार्ज किया है इस फिल्म के लिए। और यहीं पे रोनित रॉय भी हैं, उन्होंने भी एक करोड़ रुपए इस फिल्म के लिए ऑलमोस्ट चार्ज किए हुए हैं। तो ये थी इस फिल्म की स्टार कास्ट और बजट से रिलेटेड थोड़ी बहुत मैं आपको जानकारी दे दी है कि कितना कितना इन लोगों ने चार्ज किया है। अब बात करते हैं इस फिल्म के प्रमोशन के बारे में। इस फिल्म का प्रमोशन बहुत ही जोर शोर से हो रहा है। अभी Alia Bhatt और Ranveer Singh गए थे कानपुर और बरेली इस फिल्म के लिए प्रमोशन करने के लिए। वहां पे जो एक झुमका वाला वो बना है ना, तो उसके नीचे इन लोग ने खड़ा और इनका एक गाना भी है झुमका गिरा रे, ये तो पुराना वाला है यार, मतलब ऐसा कुछ झुमका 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 करके गाना है, मैं थोड़ा सुना नहीं हूँ बट ये ऐसा गाना है, तो उससे रिलेटेड ये लोग गए थे प्रमोशन करने वहां पे। और भी बहुत तरीके से ये लोग प्रमोशन कर रहे हैं इस फिल्म की। अभी एकता कपूर की जो एक फिल्म आने वाली है ड्रीम गर्ल 2, जिसमें आयुष्मान खुराना दिखेंगे, उन्होंने भी इनके साथ कोलैब किया है कि भाई ड्रीम गर्ल को भी थोड़ा प्रमोट करते रहना, जब आपकी फिल्म आएगी उससे पहले जो ट्रेलर आते हैं उसमें ये आपका ट्रेलर दिखेगा ड्रीम गर्ल का। तो इस तरीके से बहुत सारे लोग ना अपनी अपनी फिल्मों की प्रमोशन कर रहे हैं, चाहे वो रॉकी एंड रानी की प्रेम कहानी हो, चाहे वो ड्रीम गर्ल 2 हो। लेकिन हम बात करेंगे इस फिल्म की, रॉकी एंड रानी की प्रेम कहानी के बारे में। लेकिन मुझे थोड़ा थोड़ा ऐसा लग रहा है कि ये जैसे हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया और बद्रीनाथ की दुल्हनिया थी ना, उसी से रिलेटेड कुछ रहेगी, उसी तरीके से ये फिल्म है, क्योंकि ऑलमोस्ट राइटर डायरेक्टर सब कुछ सेम है इस फिल्म में। वैसे भी आप देख रहे होगे तो और इस फिल्म का भी नाम है Rocky Aur Rani Ki Prem Kahani, तो कुछ तो ऐसा ही रहेगा मुझे ऐसा लग रहा है। अब तो फिल्म आने के बाद ही मैं बताऊंगा। लेकिन अब मूव करते हैं इस फिल्म के कास्टिंग डायरेक्टर के बारे में कि कास्टिंग डायरेक्टर कौन है इस फिल्म के। देखो इस फिल्म में बेसिकली तीन कास्टिंग डायरेक्टर आपको नजर आएंगे, नजर मतलब मैं आपको बताऊंगा जिन्होंने इस फिल्म की कास्टिंग की है। सबसे पहले का नाम है अभिषेक अरोड़ा, जो कि एक एडिशनल कास्टिंग डायरेक्टर थे, और जो दूसरे उनका नाम है देवदोष मुखर्जी, जो कि इस फिल्म के मेन कास्टिंग डायरेक्टर हैं, और जो तीसरे हैं वो हैं हितुल सूरी। और इन तीनों ने मिलकर इस फिल्म की कास्टिंग की है। हितुल सूरी भी आप लोग को मैं बताऊं तो एडिशनल कास्टिंग डायरेक्टर का ही काम किया है इस फिल्म में, लेकिन इन तीनों ने मिलकर इस फिल्म की कास्टिंग की है। और मैं आप लोग को इनकी मेल आईडी भी दे दूंगा, जैसे मैं अभिषेक अरोड़ा की आप लोग को मेल आईडी स्क्रीन पे शेयर कर दे रहा हूं, आप लोग इनको अपनी प्रोफाइल शेयर कर देना। जो दूसरे कास्टिंग डायरेक्टर हैं देवतोष मुखर्जी, इनकी मुझे मेल आईडी नहीं मिली, लेकिन इनकी मुझे इंस्टाग्राम आईडी मिल गई है, जो कि मैं आप लोग को शेयर कर दे रहा हूं, जहां से आप जाके इनसे डायरेक्ट इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हो। और हितुल शूरी की भी मैं आपको इंस्टाग्राम आईडी शेयर कर दे रहा हूं स्क्रीन पे, वहां पे आप जाके इनसे डायरेक्ट कम्युनिकेशन कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो। अगर वो रिप्लाई देंगे तो आप उनसे उनकी मेल आईडी मांग लेना। वैसे ऑलरेडी मैंने उनसे मेल आईडी मांगी और जब तक ये वीडियो मैं एडिट करूंगा तब तक मेरे को अगर मेल आईडी मिल जाएगी तो मैं शेयर कर दूंगा आप लोग को, आप लोग अपनी प्रोफाइल वहां पे शेयर कर देना, नहीं तो आप उनको इंस्टाग्राम पे जाके कॉन्टेक्ट कर सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसी तरीके से और भी कास्टिंग डायरेक्टर के बारे में आपको द स्ट्रगलर चैनल पर पता चलता रहेगा, और द स्ट्रगलर ऐप भी जरूर जाके डाउनलोड कर लेना, क्योंकि वहां पे आपको रिक्वायरमेंट भी मिलेगी कास्टिंग डायरेक्टर की, और कैसे आपको अपना ऑडिशन देना है, कैसे क्रैक करना है, वो भी पता चल जाएगा। तो चलिए मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में किसी नेक्स्ट कास्टिंग डायरेक्टर से बात करते हुए, जहां पे आप लोग को इसी तरीके से और भी हेल्प मिलती रहे। मिलता हूं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।